जब भी घर बन के रेडी हो जाता है, कुछ हमारी दीवारें ऐसी रहती हैं, आपका फ्लैट होगा उसकी दीवारें भी ऐसी होगी। सबको क्या चाहिए, उनकी फ्लैट की दीवारें एकदम लग्जरियस दिखे, क्योंकि खाली दीवारें अच्छी नहीं लगती है। तो आज की वीडियो देख लो, आपके पास 10 से 12 ऑप्शन आज आ जाएंगे कि आप अपनी दीवार पे क्या कर सकती हो, कितना खर्चा पड़ जाता है और सुंदर क्या दिखेगा, वो इस वीडियो के बाद आपको आइडिया लग जाएगा। मतलब wall panels की मैं बात कर रहा हूं, wall panel से और क्या ऑप्शन हो सकते हैं, पेंट हो सकता है, मोल्डिंग हो सकता है, लोवर्स हो सकते हैं, पीवीसी हो सकती है, सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे, उनके रेट के बारे में बात करेंगे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो, लेकिन उससे पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन जरूर दबा लो, क्योंकि इंटीरियर करवाना है और फ्री में अगर इंटीरियर करवाना है तो ये वीडियोस आपकी काफी हेल्प करेंगी। सबसे पहला ऑप्शन है आपके लिए WPC louvre. WPC louvre क्या हो गए, ऐसे कुछ शेप वो देखते हैं। पहले क्या होता था, इसे लकड़ी से बनाया जाता था, मतलब पूरा मोल्ड किया जाता था, लकड़ी को कटिंग कर करके ये पैटर्न बनाए जाते थे। फिर धीरे धीरे WPC louvres आ गए, तो उन्होंने ये मार्केट ले ली, क्योंकि इसमें काफ़ी कलर्स मिलते हैं, काफ़ी लुक ये देते हैं। तो आप अपने बेडरूम के पीछे इसको यूज़ कर सकते हो, कहीं भी इसको दीवार पे लगाओ। लेकिन एक चीज़ मैं ध्यान दे दूं, जो भी पैनलिंग हम करवाते हैं, भले पीवीसी है, जो भी पैनलिंग एक दीवार पे लगती है अच्छी, अगर पूरे घर में वो करवाने जाओगे तो वो बहुत वियर्ड सा लगेगा। तो आपको हमेशा एक चीज़ करना है, जो भी दीवार को आप हाईलाइट करने वाले हो उसी दीवार पे ये पैनलिंग करना। तो WPC louvre लगाने का जो खर्चा हमें पड़ जाता है 180 से 190 रुपये पर स्क्वायर फीट हमारा मार्केट इस समय रेट चल रहा है। तो अगर आ, एक 10 बाई 10 की दीवार है तो आपको अठारह हज़ार से उन्नीस हज़ार रुपया खर्चा आ जाता है। बाकी हर लोकेशन पे डिपेंड होगा रेट, 10-20 रुपये आगे पीछे हो सकता है। और मटेरियल की क्वालिटी चेक करके ही लेना। अगर मैंने 180 190 बोल दिया तो मैं अच्छी क्वालिटी का मटेरियल बोल रहा हूँ। तो अगर आपको कोई डेढ़ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट मटेरियल 180 का दे देगा तो दिक्कत आ जाएगी। तो मार्केट में जब भी पीवीसी पैनल लेने है, तीन चार दुकानों में जाके पता करना है, उसकी थिकनेस देखनी है, क्वालिटी देखनी है।
होता है वुडन टेक्सचर, जो भी कलर चाहिए, आजकल हर एक कलर आपको मिल रहा है, जो भी साइज में आपको चाहिए, मोस्टली हर एक साइज आ गया है। और ये होती हैं यूवी शीट्स, मतलब एक पूरा टेक्सचर जो होता है एक मार्बल की तरह मिलता है, इटालियन जो टाइल रहती है उसकी तरह दिखते हैं, जो आपको दीवार पे बस चिपकाना होता है। तो ये दोनों चीज़ें बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, लोग काफ़ी यूज़ कर रहे हैं इनको, सस्ते में रॉयल लुक एक आपके घर को मिलती है। अभी मैं बताता हूँ खर्चा कितना आएगा। देखो एक आइडिया ले लो, 10 बाय 10 की हमारी दीवार है, मतलब ऐसे 10 फुट है और ऐसे 9.5 फुट ले लो, क्योंकि 10 फुट की तो कंप्लीट हो गई नहीं पूरी, आपकी नीचे स्कर्टिंग आ जाती है। 9.5 फुट आपकी जितनी भी दीवार हो आपको ले लेनी है, जितनी ऐसे लंबी दीवार है और ऐसे लंबी, ठीक है, दोनों चीजें ले लेनी है। दोनों साइड हमने क्या देखा, लोवर्स लगे हुए थे, ठीक है, दोनों साइड लोवर्स लगे हुए थे, तो हमने लगा दिए 1.5 फीट यहाँ पे लोवर्स डाल दिए, 1.5 फीट यहाँ पे लोवर्स डाल दिए, जैसे पिक सामने आप देख रहे हो, और बीच में यहाँ यूवी शीट आ जाएगी।
ठीक है, डेढ़ फुट यहां आ गया, डेढ़ फुट सात फुट में यूवी शीट। आपकी मेरे ख्याल में जितनी बड़ी दीवार होगी उतना ज्यादा वो सुंदर दिखेगा, तो आपको इस हिसाब से पहले बना लेना, फिर खर्चा निकल आएगा। तो साथ साथ में दोनों का खर्चा निकालेंगे हम लोग। देखो जो डब्ल्यूपीसी लोवर है उसका खर्चा यहां डालूंगा, यूवी मार्बल शीट का यहां डालूंगा। जो साइज मेरे को मार्केट में मिला छह इंच बाय साढ़े नौ फुट का आपको मिल जाएगा ये यो लोवर्स हम लगेंगे। और जो यूवी मार्बल शीट है वो आपको मिल जाएगी चार बाई आठ की मार्केट में। साइज मिल गया दोनों का। फिर जो इस समय खर्चा पड़ता है, अगर डब्ल्यूपीसी लोवर की मैं बात करूं, मटेरियल प्लस लेबर, वो खर्चा पड़ जाता है कुछ 200 स्क्वायर फीट। लेबर प्राइस चल रहा है तीस रुपए पर स्क्वायर फीट, बाकी एक सौ सत्तर रुपए का आपका मटेरियल लग जाता है। कितना मटेरियल? एक सौ सत्तर रुपए, तीस रुपए की लेबर आपको लग जाएगी पर स्क्वायर फीट का। ये खर्चा मैंने आपको बता दिया, एक स्क्वायर फीट में इतना खर्चा पड़ता है। और इसका अगर आपको वीडियो देखना होगा कि कैसे निकालना है, वो वीडियो डिस्क्रिप्शन में रहेगा, वो इसके बाद देख लेना। वैसे UV marble sheet material plus labour का खर्चा पड़ता है, लेबर का रेट है पच्चीस से तीस रुपए, पच्चीस रुपए, और इसका है एक सौ पांच रुपए मटेरियल का खर्चा पड़ जाता है। और मटेरियल में क्या क्या लगता है, कैसे लगाना है, इस पे वीडियो आ चुकी है, वो डिस्क्रिप्शन में रहेंगी। हमें मिल गया कि एक स्क्वायर फीट का एक सौ तीस रुपया पर स्क्वायर फीट यूवी का खर्चा पड़ता है और दो सौ रुपया इसका। तो अभी देखो हमने यहां डेढ़ फीट में लगवाई, कितने? डेढ़ फीट में, और साढ़े नौ फीट हाइट है। आपको दो फीट में लगानी है, आपको दो लेना है, तीन में लगानी है, तीन लेना है। तो मैंने डेढ़ फीट में लगाई, डेढ़ और साढ़े नौ फुट उसकी हाइट थी, क्लियर, साढ़े नौ फुट आगे। तो दोनों को मल्टीप्लाई किया, मेरे को मिल गया चौदह पॉइंट पच्चीस स्क्वायर फुट हमारा एक जगह का एरिया हो गया। यहां से यहां तक हमारी एक कितना हो गया, साढ़े चौदह स्क्वायर फीट। वैसे ही आपका दो जगह लगने वाला है डब्ल्यूपीसी लोवर, यहां भी लगेगा और यहां भी लगने वाले। तो टोटल देख लेते हैं, साढ़े चौदह इंटू दो करेंगे तो अट्ठाईस पॉइंट पांच स्क्वायर फीट हमारा डब्ल्यूपीसी लोवर लगने वाला है। मटेरियल कितना, इतने एरिया में हमारा डब्ल्यूपीसी लगने वाला है। एक स्क्वायर फीट का रेट है दो सौ रुपया हमें पड़ता है लेबर प्लस मटेरियल, कितना, एक स्क्वायर फीट का। तो अट्ठाईस पॉइंट पांच इंटू दो सौ करेंगे तो हमें मिल जाएगा पांच हजार सात सौ रुपया हमारा डब्ल्यूपीसी लोवर लगाने का खर्चा आ जाता है दोनों तरफ। आपका जितना एरिया होगा, डेढ़ फीट दो फीट, आपको बस इस तरीके से आपको उसको निकालना है और दो सौ से मल्टीप्लाई कर देना है। पांच हजार सात सौ रुपया हमारा ये लगा। अभी यूवी मार्बल शीट हमारा एक स्क्वायर फीट में एक सौ तीस रुपए लग रहा था, तो हमारी जगह कितनी बच रही है बीच में, सात फुट ऐसे है और साढ़े नौ फुट ऐसे है, तो कर देते हैं सात इंटू साढ़े नौ हो गया सिक्स पॉइंट फाइव स्क्वायर फीट हमारा एरिया बन रहा है। और एक स्क्वायर फीट में एक सौ तीस रुपया खर्चा आ रहा है मटेरियल प्लस लेबर, तो छियासठ पॉइंट पांच में हमारा आ जाएगा आठ हजार छह सौ पिस्तालीस रुपया खर्चा। कितना, आठ हजार छह सौ पिस्तालीस। तो दोनों का मिलाते हैं अगर खर्चा डब्ल्यूपीसी लोवर का भी और इसका, तो आ जाता है चौदह हजार तीन सौ पिस्तालीस रुपये हमारे लगेंगे। अगर आपका दस बाई दस का कमरा है, तो आपको अगर डब्ल्यू पी सी लोअर और ये मिक्स करना है यूवी शीट जो डिज़ाइन मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाए, उनको बनाने का चौदह हज़ार तीन सौ पैंतालीस रुपये खर्चा आ जाएगा।
अगला जो आपके पास ऑप्शन हो जाता है लोवर्स में ही, अगर आपको डब्ल्यू पी सी लोवर्स अच्छे लग रहे हैं लेकिन कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा लग रही है, तो इसमें ही सस्ता ऑप्शन भी होता है पीवीसी लोवर्स। तो पीवीसी ने भी अपने लोवर्स निकाले हैं, तो बहुत अच्छी लुक वो भी देते हैं, सेम उसी की तरह दिखती हैं, लेकिन क्वालिटी थोड़ी कम हो जाती है। लेकिन हमें दीवार पे क्वालिटी क्या करनी है, क्योंकि थोड़े टाइम बाद हमें इसको चेंज करना है, कौन सा इस पर लोड आने वाला है, कौन सा हम तोड़ने वाले हैं, तो आप इसके साथ भी जा सकते हो पीवीसी लोवर्स के साथ। तो पीवीसी लोवर्स लगाने का खर्चा आपको 130 से 140 रुपये पर स्क्वायर फीट पड़ जाएगा और ये अच्छी लुक आपके घर को देंगे, तो इसको भी आप अपने ऑप्शन में ऐड कर सकते हो। वॉलपेपर सबसे सस्ता है और देखने में लग्जरी लुक देता है। कोई भी होटल में चले जाओ, वहाँ पे दीवारों पे वॉलपेपर होंगे ही होंगे। तो कुछ ऐसा वॉलपेपर वो दिखता है जिसमें आपको जो पैटर्न चाहिए हर एक पैटर्न मिल जाएगा। इसमें आपको सस्ते रेंज से महंगी रेंज तक पहुंच जाओगे आप। इसको लगभग आपको लगाने का खर्चा जो स्टार्ट होता है वो अस्सी रुपये से नब्बे रुपये पर स्क्वायर फीट होता है। मतलब आपकी अगर दस बाई दस की दीवार है बेड के पीछे वाली, तो आपको कुछ आठ हज़ार रुपया खर्चा आ जाएगा एक दीवार पे वॉलपेपर लगाने में। लेकिन वॉलपेपर की भी क्वालिटी बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएट करती है मार्केट में, तो उसी हिसाब से उसका प्राइस भी होता है। लेकिन एक अच्छी क्वालिटी का वॉलपेपर आपको अस्सी से नब्बे रुपये पर स्क्वायर फीट में लेबर प्लस मटेरियल के साथ मिल जाता है। तो जो भी रेट मैं आज आपको बताऊंगा, मटेरियल और लेबर दोनों इसमें इंक्लूड है। और कौन सा वॉलपेपर आपको लेना है, कैसे क्वालिटी चेक करना है, उसके लिए डिस्क्रिप्शन में वीडियो मैंने पूरे एक्सप्लेन करके बना दिया, वो डाल चुका हूँ, वो देख लेना इसके बाद। अगला ऑप्शन आपके पास आ जाता है सस्ते में, वो है पीवीसी पैनल। पीवीसी पैनल भी बेडरूम की दीवार के पीछे बहुत अच्छी लुक देते हैं। भले आप इसको अपने सोफे के पीछे लगाओ, भले लिविंग रूम में, भले पूरे घर में आप इसको लगवा सकते हो, काफ़ी अच्छा लुक देते हैं। जो मार्केट में इस समय काफ़ी ट्रेंडी लुक के साथ पीवीसी पैनल आ गए हैं। पहले कुछ लिमिटेड कलर्स होते हैं, लिमिटेड पैटर्न होते थे, आजकल बहुत तरीके के आपको दिखेंगे मार्केट में, आप ले सकते हो। तो इस समय जो मार्केट में इनका रेट चल रहा है वो चल रहा है पचपन रुपये से पैंसठ रुपये पर स्क्वायर फीट। इसमें भी लेबर प्लस मटेरियल इंक्लूड है, लेकिन आपके एरिया में ये महंगे हो सकते हैं, क्योंकि अगर आप होलसेल से लेते हो, ये पचपन जो पैंसठ में बोल रहा हूँ, ये आपको चालीस से पचास रुपये पर स्क्वायर फीट में भी मिल जाते हैं। बाकी इनकी भी क्वालिटी आपको देख के ही लेनी है। पीवीसी पैनल की लाइफ अगर हम बात करें तो अगर अच्छे से उनको रखोगे तो आठ से दस साल इनको कुछ नहीं होता है। थोड़े टाइम बाद इनका कलर फेड होने के चांसेस होते हैं, लुक थोड़ी डल होने लग पड़ती है। लेकिन एक अच्छा ऑप्शन है अपने बेड के पीछे लगवाने के लिए। लेकिन हटके अगर दीवार दिखानी है तो आपको लाइम प्लास्टर करना पड़ेगा और नेचुरल कंक्रीट लाइम प्लास्टर करते हो तो एकदम लुक अलग सी निखर के आती है। ये सामने आप देखो पिक्स कैसी दिख रही हैं, बहुत प्रीमियम सा रिच लुक आपकी दीवारों को दे रही है ना। ऐसी वॉल्स अगर आप चाहते हो तो बहुत हाईलाइटेड सी लगती हैं अपनी एंट्री की वॉल, ड्राइंग रूम की वॉल या बेडरूम की वॉल। आपको मेरे ख्याल में नेचुरल कंक्रीट लाइम प्लास्टर करवाना ही चाहिए, एक नेचुरल सी लुक आती है। तो ये जो नेचुरल कंक्रीट लाइम प्लास्टर है इसको आप कर सकते हो। फिर साथ ही साथ इसमें रहता है पर्ल लाइम प्लास्टर, पर्लाटा भी बोला जाता है। उसमें क्या होता है, थोड़ी थोड़ी शेड्स दी जाती है दीवारों को। वो तो काफ़ी सालों से यूज़ किया जाता है स्टुको और आ, आ, पर्ल लाइम प्लास्टर, लेकिन नेचुरल कंक्रीट लाइम प्लास्टर इतना ज़्यादा यूज़ नहीं किया जाता था, ऑफिस वगैरह में या शोरूम्स में देखा जाता था, विलास में देखा जाता था। लेकिन अगर आप अपने घर में करवाते हो तो आपकी दीवार को यूनिक सी लुक ये दे देता है। तो मेरे ख्याल में आपको करवाना चाहिए। अभी मैं इसका खर्चा आपको बता देता हूँ। देखो आपका एरिया अगर 10 बाई 10 का है, हमारी एक दीवार है, इस पे हम करवाना चाहते हैं तो कितना खर्चा आएगा? 10 बाई 10, 10 बाई 10 हो गया, 100 स्क्वायर फीट एरिया हो गया हमारा। मटेरियल प्लस लेबर का जो आपको इस समय खर्चा पड़ जाएगा वो पड़ जाएगा 99 रुपए पर स्क्वायर फीट। कितना? निन्यानवे रुपए पर स्क्वायर फीट। अगर आपका एरिया है सौ रुपए, सौ स्क्वायर फीट का, तो निन्यानवे रेट देते हैं जिसमें मटेरियल लेबर दोनों आ गया, तो कुछ नौ हजार नौ सौ रुपया हमारा खर्चा आ जाएगा। किसका? आपको अगर नेचुरल कंक्रीट प्लास्टर करवाना है, लाइम प्लास्टर करवाना है।
नेक्स्ट जो ऑप्शन आपके पास आता है इस समय ट्रेंडिंग में है वो है UV marble sheets. UV marble sheet एक लुक आपको देती है इटालियन मार्बल, इटालियन टाइल की तरह, जिसको आप अपने वार्डरोब पे यूज़ कर सकते हो, जिसको आप अपने बेड के पीछे डिज़ाइन बनवा सकते हो, अपनी वॉल कहीं भी यूज़ कर सकते हो। ये बहुत अच्छा लगता है। इससे लोग टीवी यूनिट्स बना रहे हैं, अपने बेड के पीछे यूज़ कर रहे हैं, अपने सोफे के पीछे इसको लगवा रहे हैं। क्योंकि देखो इसमें क्या है, ये विद इन और वाला काम है। मतलब अगर आप यूवी मार्बल शीट दीवार पे लगवाते हो, ये तीन से चार घंटे में एक दीवार पे लग जाता है। तो अगर आपकी दस बाई दस की दीवार है तो आपको अप्रॉक्स कुछ दस हज़ार से बारह हज़ार रुपया खर्चा आ जाता है दीवार पे लगाने का। और इसका जो रेट चल रहा है वो चल रहा है सौ से एक सौ चालीस रुपया पर स्क्वायर फीट अगर आप अच्छी क्वालिटी की यूवी मार्बल शीट लगाते हो। इसमें भी लेबर प्लस मटेरियल मैंने बोल दिया है। और जो मैं आपको आइडिया दे रहा हूँ रेट का, ये हर लोकेशन पे दस बीस रुपये आगे पीछे हो सकता है। मटेरियल की क्वालिटी भी, भी होती है, लेबर का भी रेट होता है, तो वो अलग अलग हिसाब से होता है। लेकिन लगभग ये स्टैंडर्ड रेट है। इससे अगर कोई दो सौ रुपया बोल दे या तीन सौ रुपया तो वो एक्स्ट्रा कॉस्ट आपसे ले रहा है। अगला ऑप्शन आपके पास हो जाता है जो पीवीसी के फ्लूटेड पैनल आजकल चल रहे हैं, बहुत सुंदर दिखते हैं फ्लूटेड पैनल। तो मार्केट में आपको 80 से 90 रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से फ्लूटेड पैनल मिल जाएंगे, जो आपके घर को एक अलग ही लुक दे देते हैं। इनको आप अपने ऑफिस में लगाइए।
आप अपने बेड के पीछे यूज़ कर सकते हो। तो ये आपके घर के लिए ऑप्शन हो सकता है। इसमें भी काफ़ी कलर्स आपको मिलते हैं। ब्राउन कलर मोस्टली लोग चूज़ करते हैं क्योंकि वो एक वाइब्रेंट रहता है हमेशा की तरह, लेकिन आपको इसमें काफ़ी कलर्स भी मिल जाएंगे। अगर आपकी 10 बाई 10 की दीवार है तो आपको कुछ 8000 से 9000 रुपया पर स्क्वायर फीट, नौ हज़ार रुपया खर्चा पड़ जाएगा मटेरियल प्लस लेबर के साथ। अगला ऑप्शन बहुत अच्छा है पीयू स्टोन। ये थोड़ा कॉस्टली ऑप्शन है, लेकिन आप इसको एंट्री में यूज़ कर सकते हो, अपनी एंट्री की वॉल पे या अपने बेडरूम के वॉल के पीछे। तो इसका जो पीयू स्टोन, ये सामने आप स्टोन देख रहे हो, एक नकली स्टोन है, पीयू से फोम से बनता है और ये जितना ज़्यादा इसकी मोटाई होती है, थिकनेस होती है, उतना ज़्यादा ये कॉस्टली होता है। और इसमें भी आपको कलर्स, पैटर्न्स काफ़ी मिल जाएंगे। ऐसा लगेगा कि अपने अपने दीवार पे पत्थर सा लगाया हुआ है। और इसको ये यूनिक लुक देता है क्योंकि काफ़ी लोगों को इसके बारे में पता नहीं है और जिनको पता है कॉस्ट की वजह से लोग लगवाते नहीं हैं। अगर आप अपनी दीवार पे लगवाते हो तो आपको 220 से 300 रुपया पर स्क्वायर फीट इसका खर्चा पड़ जाएगा। अगर आपकी 10 बाई 10 की दीवार है, लगभग आपका जो बाईस हज़ार से तीस हज़ार रुपया खर्चा आ जाता है एक दीवार पे लगाने का। तो काफ़ी खर्चा इसको लगाने का पड़ जाता है। मोल्डिंग बहुत अच्छी लुक देती है। एक पेरिस लुक अगर आपको अपने घर में चाहिए एक सस्ते में, तो ये लुक आप अपना सकते हो। पीवीसी की मोल्डिंग आती है, लकड़ी की मोल्डिंग आती है और भी काफ़ी मटेरियल जिनकी मोल्डिंग होती है। मोल्डिंग कुछ ऐसी दिखती है दीवार पे और सर्कुलर पैटर्न्स आप जब बनाते हो तो बहुत सुंदर ये दीवार पे दिखते हैं। तो इसको, इससे भी आप अपने हॉल की वॉल को हाईलाइट कर सकते हो, बेडरूम की हॉल वॉल को हाईलाइट कर सकते हो। तो इसमें जो आपका खर्चा पड़ जाता है लगभग 130 से 160 रुपया पर स्क्वायर फीट रनिंग फीट के हिसाब से इसका रेट होता है। इसका स्क्वायर फीट के हिसाब से नहीं होता है, जितनी लंबा डिज़ाइन आप बनाओगे तो उतना इसका रेट हो जाएगा। तो मतलब एक रनिंग फीट का 130 से 160 रुपया रेट पड़ जाता है। अगर 20 रनिंग फुट होता है या 10 रनिंग फुट होता है तो उसको आप मल्टीप्लाई कर लो, आपका तेरह हज़ार या चौदह हज़ार रुपया खर्चा आपका आ जाएगा। तो इस हिसाब से कैलकुलेशन की जाती है। बाकी दीवार पे आप प्रोफाइल लाइट का भी ट्रेंड है, आप इसको फॉल सीलिंग में करवाओ, भले आप दीवार पे करवाओ, लोग दीवारों पे भी करवाते हैं, पैटर्न्स बनाते हैं, बहुत सुंदर दिखते हैं, जैसे सामने आप देख रहे हो। तो ये प्रोफाइल लाइट यूज़ की गई है। तो इसका भी जो रेट होता है वो रनिंग फीट के हिसाब से होता है। 220 से 230 रुपये रनिंग फीट के हिसाब से ये मार्केट में आपको अच्छी क्वालिटी की लग जाएगी, मटेरियल प्लस लेबर। तो कुछ जो भी डिज़ाइन बनाओगे उसको लंबाई उसकी नापनी है आपको। अगर आपकी 10 फुट है तो आपको उसके लिए पर स्क्वायर रनिंग फीट के हिसाब से 220 रुपया देना पड़ेगा। अगला ऑप्शन है आपके पास पीओपी की। पीओपी के डिज़ाइन भी हम काफ़ी दीवार पे बनाते हैं। तो पीओपी का जो खर्चा है 140 से 150 रुपया पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपको पड़ जाता है अगर आप दीवार पे करवाते हो। एक और ऑप्शन आपके पास आता है वो है स्टुको पेंट का। तो स्टुको पेंट अगर दीवार पे लगवाते हो तो वो ऐसे तो आपको अस्सी नब्बे रुपये पर स्क्वायर फीट मिल जाएगा, लेकिन वो बेसिक लुक होगी। अगर अच्छी लुक आपको अपने दीवार पे चाहिए तो स्टूको पेंट में 180 से 190 रुपये पर स्क्वायर फीट आपको अच्छी लुक मिल जाएगी।
ट्रेंडी चीज़ है जो मिरर फिनिश मोज़ेक टाइल आती हैं, ये बहुत ज़्यादा सुंदर दिखती हैं। मैं एक दो पिक आपको दिखाता हूँ। जैसे सामने आप देख रहे हो एक वॉल है, छोटा सा एक पैटर्न बनाया गया है गोल्डन में, सिल्वर में, ब्रॉन्ज में, ये बहुत सुंदर सी दिखती हैं। आप किसी पैटर्न में भी एक आ, अपना सेल्फी पॉइंट बना सकते हैं या एक वॉल को हाईलाइट कर सकते हैं। अभी पहले इसका खर्चा देख लेते हैं, इसको आपको लगाना है।
देखो कुछ जो वॉल का साइज था वो आठ फुट हाइट में थी और छह फीट ऐसा रखा था। आपका जो भी साइज आप जिस तरीके से लगाना चाहते हैं लगा सकते हो। बस ये करना है आपको छह इंटू आठ कर लेना, जितना भी आपका एरिया होगा उसको मल्टीप्लाई कर लो। हमारा हो गया अड़तालीस स्क्वायर फीट का। अड़तालीस स्क्वायर फीट के एरिया में वो लगेगी। पहले तो हमें वो चाहिए जो मोज़ेक टाइल है वो मंगवानी पड़ेगी, कितने नग चाहिए उसको निकालना पड़ेगा। वो कैसे निकलेगा? वो निकलेगा अड़तालीस स्क्वायर फीट था। अब जो मिरर मोज़ेक टाइल आती है वो मोस्टली एक बाई एक के साइज में मिलेगी, मतलब 30 सेंटीमीटर बाय 30 सेंटीमीटर के साइज में आपको मार्केट में मिलेगी, मतलब एक फीट बाय एक फीट में रहती है नॉर्मली। इतना पकड़ के आप चलो। कोई भी, जैसे मैंने पांच छह दिखाई, सब एक बाई एक की थी, तो एक स्क्वायर फीट उसका एरिया होता है। हमें इस दीवार के लिए कितनी चाहिए वो वो कैसे निकलेगा? अड़तालीस स्क्वायर फीट की दीवार थी, आपका जितना होगा लिख लेना, अड़तालीस डिवाइड बाय एक स्क्वायर फीट की टाइल है, तो मतलब कुछ अड़तालीस नग अप्रोक्स, एक दो वेस्टेज पकड़ लेते हैं, कुछ पचास नग हमें चाहिए। कितने? फिफ्टी नग हमें इस दीवार पे लगाने के लिए चाहिए। क्लियर? उसके बाद हमें पता होना चाहिए उसका रेट क्या। देखो रेट की अगर मैं बात करूं, जैसे ये सामने आप पैटर्न देख रहे हो, ये गोल्डन हो गई या ये इस शेप की होगी, ये आपको कुछ 300 साढ़े तीन सौ से स्टार्ट हो जाती है, साढ़े तीन सौ से एक टाइल हो जाती है। क्वालिटी पे डिपेंड करता है, कुछ आपको 200 में मिलेगी।